नमस्कार दर्शकों, मैं रितु तोमर, स्वागत है आपका हमारे खास कार्यक्रम राशि रत्न में। और इस वक्त मेरे साथ मौजूद हैं जाने माने एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मिथिलेश पांडे जी। बहुत स्वागत है आपका हमारे कार्यक्रम में आचार्य जी।
धन्यवाद।
दर्शकों, आज हम आपको जानकारी देंगे तेरह मुखी रुद्राक्ष के बारे में कि किस तरह ये काम करता है, किस तरह ये लाभ देता है, कैसे आपके जीवन को खुशनुमा बताता है। यही सारी जानकारी आज हम इस कार्यक्रम में आपको देने वाले हैं। आचार्य जी, आज मैं आपसे तेरह मुखी रुद्राक्ष के बारे में जानना चाहती हूँ। रुद्राक्ष आ, हर रुद्राक्ष का अलग अलग शायद काम होता है, इसलिए लोग अलग अलग ही बताते हैं कि आप एक मुखी पहनो, दो मुखी पहनो, बारह मुखी पहनो, पंचमुखी पहनो, सब एक दूसरे से अलग भी होते हैं। तो मैं आपसे तेरह मुखी रुद्राक्ष के बारे में जानना चाहती हूँ कि इसकी क्या विशेषता है।
रुद्राक्ष भगवान शंकर का स्वरूप माना जाता है। खासकर यह तेरह मुखी रुद्राक्ष भगवान शंकर का स्वरूप इसलिए माना जाता है कि त्रयोदश, जो भगवान शंकर की जो तिथि मानी गई है वो त्रयोदशी मानी जाती है और इसमें तेरह मुख होते हैं। इस कारण से यह तेरह मुखी रुद्राक्ष बहुत ही लाभकारी माना जाता है। साक्षात भगवान शिव का स्वरूप माना जाता है और इसका प्रभाव बहुत ही ज़्यादा माना जाता है, बहुत ही बढ़िया और शीघ्र प्रभावी माना जाता है और बहुत ही दुर्लभ माना जाता है। ये रुद्राक्ष जो होते हैं भगवान शंकर के अक्ष अर्थात नेत्र से गिरा हुआ जल जहाँ जहाँ गिरा उससे रुद्राक्ष की उत्पत्ति हुई और ये बहुत ही प्रभावी माना जाता है। तो मित्रों, खासकर यदि शरीर स्वास्थ्य से संबंधित कोई परेशानी बन रही हो, अर्थात तबीयत ठीक नहीं रहती हो, दवाई लेने के बाद भी रोग नहीं ठीक होता, बहुत दिनों से आप रोगी महसूस कर रहे हो, रोग बीमारियाँ शरीर में व्याधियाँ घिरी हुई हो और या मानसिक शक्ति का ह्रास होना, तो व्यक्ति को यह तेरह मुखी रुद्राक्ष शीघ्र ही लाभ को देने वाला माना जाता है। आप तेरह मुखी रुद्राक्ष धारण करें और धारण करने के बाद तीस मिनट अर्थात आधे घंटे तक प्रतिदिन खाली पेट में ओम नमः शिवाय मंत्र का जप करना है। अर्थात आराम से बैठकर इस तरह से ओम नमः शिवाय इस तरह से मंत्र का जप करना है। पेट खाली होना चाहिए, कोई स्नान आदि का परहेज नहीं है और इसे स्त्री पुरुष कोई भी लगातार रूप में कर सकते हैं और पहन सकते हैं, इसमें कोई परहेज की बात नहीं होती। तो यह तेरह मुखी रुद्राक्ष शीघ्र ही रोग से मुक्ति को देने वाला माना जाता है। इसी तरह से यदि परिवार में आपके संबंध अच्छे नहीं रहते, यदि आपके जो हैं कुटुंब परिवार में आप सबके लिए करते हैं लेकिन आपके लिए कोई नहीं करता, दिक्कतें बनी रहती है आपको हमेशा और किए हुए उपकार को भी व्यक्ति नहीं मानता और बार बार आपको परेशान होना पड़ता हो, अथवा जो प्रॉपर्टी आपकी चल एवं अचल संपत्ति है आपकी, उसका धीरे धीरे करके हरास होना अर्थात संपत्ति की हानि होना, दिए हुए पैसे फंसना, डूबना, फंस गया हो, डूब गया हो, किसी काम पे आपने किसी प्रोजेक्ट पर लगाया हो, नहीं निकल पा रहा हो अथवा नहीं मिल पा रहा हो, ऐसे स्थिति में यह तेरह मुखी रुद्राक्ष आपको घर परिवार की स्थिति को ठीक करेगा, कुटुंब परिवार के साथ संबंध को ठीक रखेगा और शीघ्र ही धन का लाभ करवाएगा।
भाई बहन के साथ यदि संबंध अच्छे नहीं होते हैं और उसमें कोई डिस्ट्रीब्यूशन का मामला हो, प्रॉपर्टी का मामला हो, पैतृक प्रॉपर्टी का मामला हो, ऐसे में भी स्थिति स्थिति में भी यह तेरह मुखी रुद्राक्ष भाई बहन के संबंध को मजबूत करते हैं और शीघ्र ही धन की प्राप्ति, घर, मकान, भूमि, भवन, वाहन की प्राप्ति करवाता है। तो यह रुद्राक्ष उन्नति और प्रगति को देने वाला माना जाता है। खासकर सुख का अभाव, जीवन में कभी-कभी संपत्ति तो बहुत होता है व्यक्ति, लेकिन उसका सुख नहीं प्राप्त होता। व्यक्ति जो है कभी-कभी होते हुए, पैसे होते हुए भी उसे समस्या बनती है। माता के साथ संबंध अच्छे नहीं होते, ऐसे स्थिति में भी यह तेरह मुखी रुद्राक्ष धारण करना उन्नति और प्रगति को देने वाला माना जाएगा।
तो बिल्कुल कितनी सारी जो है चीज़ें आज आचार्य जी ने बताई है। अगर आप इसके मंत्र का जाप करेंगे और आप इसको धारण करेंगे उसके बाद आपको लाभ देखिए क्या-क्या होगा। रोग से मुक्ति मिलेगी, आपके संबंध अच्छे नहीं रहते वो अच्छे हो जाएंगे, साथ ही आपके घर, मकान, प्रॉपर्टी, वाहन संबंधी जो चीज़ें हैं वो भी जल्दी ही इसे जो है समाधान इन समस्याओं का हो जाएगा। रोगों से आपको मुक्ति मिल जाएगी। जितने भी अगर आप, आपका स्वास्थ्य अच्छा नहीं रहता, बहुत जल्दी जल्दी आप बीमार पड़ते हैं, वो सारे पैसे आप जितना कमाते हैं डॉक्टर के पास चला जाता है, समझ में नहीं आता कि पैसे अपने लिए कमा रहे हैं कि डॉक्टर के लिए कमा रहे हैं, तो ये सारी बीमारियां इससे दूर हो जाएंगी। इसके लाभ हैं ये तेरह मुखी रुद्राक्ष के। साथ ही दर्शकों, अगर आप रुद्राक्ष मंगाना चाहते हैं या रत्न धारण करना चाहते हैं और साथ ही आचार्य जी का मार्गदर्शन प्राप्त करना चाहते हैं तो नंबर लगातार हमारे आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। लाइव कार्यक्रम में बात करना चाहते हैं तो नंबर यही है। साथ ही संस्थान में अगर आप बात करेंगे, आप लाइव कार्यक्रम में भी बात कर सकते हैं। वैसे कार्यक्रम के बाद भी आप हमें संपर्क इन्हीं नंबरों पर करेंगे तो भी आपके संस्थान में ही बात होगी वैदिक ब्राह्मणों से। और साथ ही आप किसी भी तरह की परेशानी आपको है, किसी भी तरह की समस्या से आप जूझ रहे हैं, उनका मार्गदर्शन आपका आचार्य जी करेंगे। और पर्सनल भी अपॉइंटमेंट आप ले सकते हैं, यानी कि व्यक्तिगत तौर भी, व्यक्तिगत तौर पर भी आप आचार्य जी से मिल सकते हैं। उसके लिए भी हमारे नंबर आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं। आचार्य जी, तेरह मुखी रुद्राक्ष के बारे में तो आपने बताया, इतनी सारी चीज़ें बताई कि लगभग लगभग भूमि संबंधी आ, कहा जाता है रोटी, कपड़ा और मकान, जो कि आदमी की मुख्यतः प्राथमिकता वाली चीज़ ज़रूरत होती है, तो वो इनके पहनने से तो वो ज़रूरतें पूरी हो जाएंगी, ये बात तो ठीक है। लेकिन क्योंकि रुद्राक्ष देखने में तो एक जैसे ही लगते हैं, बस मुख का अंतर लगभग होता है कि एक मुखी दो मुखी, उसी हिसाब से इनका साइज भी होता है। ये एक दूसरे से अलग कैसे है, एक दूसरे से भिन्न कैसे है और ये कितने दिन में काम करता है? जैसे हम पहले भी रुद्राक्ष के बारे में बात कर चुके हैं, तो क्या सबका समय पीरियड अलग-अलग, जो जो समय होता है, पीरियड होता है प्रभाव करने का, क्या वो अलग-अलग होता है?
हाँ, यह तेरह मुखी रुद्राक्ष, इसमें जो है तेरह लकीरें होती है। यदि आप रुद्राक्ष को देखेंगे तो उसमें तेरह खाने बने होते हैं उसमें साथ ही साथ उसमें अंदर में यदि एक मुखी रुद्राक्ष होगा तो उसमें एक बीज होगा, यदि तेरह मुखी है तो उसमें तेरह बीज होते हैं अंदर में। इसका सबसे बड़ा प्रमाण पत्र ये माना जाता है। तो मित्रों, यदि आप हमारे यहाँ से रुद्राक्ष खरीदते हैं उसके बहुत सारे लाभ हैं। सर्वप्रथम तो जो है आप यदि कहीं बाहर से ख़रीदते हैं, ज्वेलरी शोरूम आदि से ख़रीदते हैं तो उसके खर्चे अधिक होते हैं, आपको काफ़ी कॉस्टली मिलेगा। हम डायरेक्ट जहाँ से इसकी उत्पत्ति होती है वहाँ से मंगवा कर आपको प्रोवाइड करवाते हैं। हमारे बीच में कोई नहीं होता आपके हमारे, इसलिए हम बहुत कम मूल्य पर प्रोवाइड करवाते हैं। दूसरी बात होती है वह सर्टिफाइड होता है, अर्थात लेबोरेटरी का सर्टिफिकेट उसमें होता है कि असली है या नकली है, कितने मुख का है, इसका प्रमाण पत्र आपको मिलेगा। इसके साथ ही साथ ये अष्ट धातु में निर्मित होता है, आपको बनवाने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कई तरह के धातु मिलाकर इसे बनाया जाता है और बनाने के बाद इसकी विधिवत प्राण प्रतिष्ठा भी ज़रूरी मानी जाती है। किसी भी रत्न की प्रतिष्ठा अथवा रुद्राक्ष की ज़रूरी मानी जाती है। तो विधिवत इसका पूजन प्रतिष्ठा आदि करने के बाद मैं आप तक इसे पहुंचाता हूं। आपको कुछ नहीं करना, सिर्फ इसे धारण करने होते हैं और इसके लाभ को प्राप्त करने होते हैं। तो यह तेरह मुखी रुद्राक्ष अति दुर्लभ रुद्राक्ष होने के कारण इन क्षेत्रों में उन्नति और प्रगति को देने वाला माना जाता है। खासकर यदि आपका बिजनेस व्यापार कपड़े से संबंधित हो, खान पान से संबंधित हो, आर्टिफिशियल ज्वेलरी से संबंधित हो, कॉस्मेटिक से संबंधित हो, इसके साथ ही साथ लोहे से संबंधित, कल कारखाने से संबंधित यदि बिजनेस व्यापार आपका हो तो भी यह तेरह मुखी रुद्राक्ष उन्नत शीघ्र ही इन क्षेत्रों में लाभ की प्राप्ति करवाएगा। विद्यार्थी जीवन के लिए खासकर उच्च शिक्षा की सफलता प्राप्त नहीं हो रही हो, बार बार व्यक्ति फेल कर जाता हो अथवा स्मरण शक्ति का ह्रास रहता हो, व्यक्ति को पढ़ने के लिए बैठता है लेकिन दिमाग नहीं लग पाता व्यक्ति को, कोई इंटरव्यू वगैरह में यदि आप जाते हैं वहाँ डील नहीं कर पाते, ऐसे स्थिति में भी यह भगवान शंकर का साक्षात स्वरूप होने के कारण और उस रुद्राक्ष का प्रभाव जो होता है बहुत शीघ्र ही लाभ को देने वाला होता है। तो मित्रों, यदि आप रुद्राक्ष को मंगवाना चाहते हैं तो आप मंगवा सकते हैं और इसे धारण करें और धारण करके इसका लाभ प्राप्त करें। इसके साथ ही साथ ऋण, रोग और शत्रु से इसका बहुत जल्दी जो है छुटकारा मिलता है। अर्थात कोई व्यक्ति ऋणी हो तो शीघ्र ऋण ऋण मुक्त होता है। कोई व्यक्ति यदि रोग से पीड़ित हो तो शीघ्र ही स्वास्थ्य का लाभ करता है। और यदि शत्रु से परेशानी बनती हो, दुश्मन से परेशानी बनती हो तो शत्रुओं पर उसका विजय प्राप्त होता है। अर्थात यह विजय को दिलाने वाला, ऋण से मुक्त करने वाला माना जाता है। वैवाहिक पारिवारिक जीवन में भी यदि कई प्रकार के नाड़ी दोष आदि बनते हैं, मंगली दोष आदि बन जाते हैं, उसके कारण आपसी दाम्पत्य जीवन को प्रभावित करता है, जिसमें आपसी संबंध ठीक नहीं रहते, वैवाहिक पारिवारिक जीवन में दिक्कत रहती है, संतान आदि की समस्या बनती है, आपसी कम्बिनेशन अच्छा नहीं होता, कभी-कभी लड़ाई झगड़े के बाद संबंध टूटने के कगार पर आ जाते हैं। ऐसे स्थिति में भी यह रुद्राक्ष बहुत ही लाभ को देने वाला माना जाता हो, अथवा विवाह पूर्व भी यदि जैसे बात का नहीं बन पाना, बनते बनते कट जाना, तय होकर कटना, इस तरह की यदि स्थिति बन रही हो तो ऐसे स्थिति में भी यह तेरह मुखी रुद्राक्ष आपको शीघ्र ही विवाह का योग बनाएगा। दाम्पत्य जीवन को, पति पत्नी के जीवन, वैवाहिक जीवन को बहुत ही बढ़िया रखेगा और जो है शीघ्र ही संतान के प्राप्ति का योग बनाएगा और आप सुखी पूर्वक जीवन को व्यतीत करेंगे।
तो बिल्कुल आपके जीवन की देखा आपने कितनी सारी समस्याओं को ये दूर करेगा, आपको कर्ज से मुक्ति देगा। अगर नाड़ी दोष है, संतान प्राप्ति का जो है योग नहीं हो रहा है, वैवाहिक जो है जीवन आपका अच्छा नहीं चल चल रहा और दाम्पत्य जीवन जो है वो सही नहीं है, तो ये सारी ही चीज़ें जो है ये रुद्राक्ष सही करते हैं। और साथ ही दर्शकों, अगर आप इसको मंगवाना चाहते हैं, ऑर्डर करना चाहते हैं, तो नंबर लगातार आपकी टीवी स्क्रीन पर फ्लैश हो रहे हैं, आप हमारे संस्थान से मंगवा सकते हैं। आचार्य जी, जैसे कि अभी आपने ये बातें जो बताई है कि नाड़ी दोष हो गया और वैवाहिक जीवन, आपका जो रिश्ता है, ये सारी चीज़ें जो है ये अच्छी करता है। तो अगर मैं ये कहूँ कि, कि जो हमारी पहले बात हुई थी रुद्राक्ष को लेकर और भी एपिसोड्स में, तो उसमें भी था कि वो ये चीज़ें ठीक करते हैं और ये तेरह मुखी रुद्राक्ष भी इन इन चीज़ों पे असर डालता है। तो क्या लगभग लगभग सारे रुद्राक्ष आ, उन सारी ही चीज़ों पर जो जीवन में परेशानी होती है उन पर असर डालते हैं, या फिर इनके भी पार्ट डिवाइड है? जैसे रत्नों को लेकर होता है कि नहीं ये स्पेशली आपके दोष देखेगा, कि नहीं ये स्पेशली आपके फाइनेंशियल स्टेटस देखेगा, तो रुद्राक्ष के साथ भी ऐसा है या सारे रुद्राक्ष लगभग एक जैसे ही काम करते हैं?
कोई भी रुद्राक्ष को हमेशा उसका विपरीत प्रभाव कभी नहीं होता, मतलब वो हमेशा लाभ ही देता है व्यक्ति को, कभी विपरीत प्रभाव नहीं होता।
हम्म। हम्म।
परंतु रुद्राक्ष के लाभ कई होते हैं, परंतु खासकर प्रत्येक रुद्राक्ष का कुछ अलग-अलग कॉम्बिनेशन होता है और अलग-अलग लाभ को दर्शाता है उसमें। तो यह तेरह मुखी रुद्राक्ष का जैसा मैं वर्णन कर रहा हूँ, इसे कोई भी धारण कर सकता है, कोई भी स्त्री अथवा पुरुष जो है इसे धारण कर सकते हैं, बच्चे बालक वृद्ध धारण कर सकते हैं। कभी-कभी स्त्रियां आदि प्रश्न करती है कि मैं पहन सकती हूँ या नहीं पहन सकती। कुछ लोग कहते हैं कि मैं खाने पीने वाला आदमी हूँ, समय नहीं दे पाता, मेडिटेशन वगैरह नहीं कर सकता, तो आप मैं इसे पहन सकता हूँ कि नहीं पहन सकता हूँ। मित्रों, इसे कोई भी पहन सकता है। इसका लाभ जो है प्रत्येक, प्रत्येक व्यक्ति के लिए अलग-अलग नहीं होता, सबके लिए समान है। प्रकृति ने जो नौ ग्रह हैं उसका प्रभाव सबके लिए समान होता है और लाभ भी समान रूप से ही बताया गया है। लेकिन खासकर इन चीज़ों का ध्यान रखना होता है कि आपका व्यवहार, आचरण सब कुछ ठीक हो, तभी यह काम करता है। यदि व्यवहार ठीक नहीं हो, आचरण ठीक नहीं हो, तो यह प्रभाव उस तरह का नहीं पाता। परंतु फिर भी इसके नुकसान नहीं होते, यह तेरह मुखी का प्रभाव होता है। व्यक्ति उन्नति प्रगति के दृष्टिकोण से यदि बिजनेस व्यापार के लिए देश विदेश की यात्रा करना चाहता हो अथवा विदेशों में जाकर धनोपार्जन करना चाहता हो, पढ़ाई लिखाई के लिए बाहर जाना चाहता हो, यदि उसमें सफलता नहीं मिल पा रही हो तो भी यह बहुत ही लाभकारी माना जाता है। आप तेरह मुखी रुद्राक्ष धारण कर सकते हैं। जॉब आदि के दृष्टिकोण से भी यह माइंड पावर को बहुत ज़्यादा मजबूत करता है, कंसंट्रेशन को मजबूत करता है। तो यदि आप जॉब आदि के दृष्टिकोण से इंटरव्यू आदि फेस नहीं कर पा रहे हों, ऐसे स्थिति में शीघ्र ही रोजगार की प्रवृत्ति जो देने वाला, शीघ्र रोजगार की प्राप्ति करवाने वाला, अर्थात शीघ्र ही भाग्योदय को करवाने वाला माना जाता है। इसी तरह से सम्मान, प्रतिष्ठा, ख्याति नहीं मिलता। कभी-कभी व्यक्ति करते सबके लिए हैं, उसे प्रतिष्ठा नहीं मिलती, विभाग में काम करता हो तो उसकी उन्नति प्रगति नहीं हो पाती, कोई भी गलतियां होती है उस पर ही आ जाती है, मेहनत से कम प्राप्ति का योग यदि बनता हो, ऐसे स्थिति में भी यह बहुत ही लाभकारी माना जाता है। पिता के साथ पुत्र के संबंध अच्छे नहीं होते, पुत्री के संबंध अच्छे नहीं होते, ऐसे में स्थिति में भी यह तेरह मुखी रुद्राक्ष लाभकारी होता है। और खासकर यदि आप राजनीतिक क्षेत्रों में अधिक सफलता को प्राप्त करना चाहते हों अथवा प्रशासनिक क्षेत्रों में अधिक सफलता को प्राप्त करना चाहते हों, ऐसे स्थिति में भी यह बहुत ही लाभकारी माना जाता है। आय की स्थिति यदि अच्छी नहीं बन रही हो, अर्थात मेहनत से बहुत कम परसेंटेज प्राप्ति होती हो, अथवा एक काम करते हुए आप दूसरा काम को करना चाहते हो और उसमें सफल नहीं हो पा रहे हों, तो ऐसे स्थिति में भी यह रुद्राक्ष जो है शीघ्र ही सफलता को देने वाला, उच्च स्तर के आय की प्राप्ति को करवाने वाला माना जाता है। और यदि खर्च की अधिकता रहती हो, ज़्यादा व्यय होता हो, अकारण व्यय होता हो, तो भी आप इसे धारण करने से उच्च स्तर के आय की प्राप्ति और अकारण व्यय नहीं होगा। व्यय तो सबके होते हैं, लेकिन आपके व्यय सकारात्मक होंगे, पैसे की बचत होगी। और इसमें कोई भी, किसी की भी कोई भी राशि हो, नाम के आधार पर अथवा जन्म कुंडली के आधार पर कोई भी राशि बनती हो, किसी की महादशा अंतर्दशा चल रही हो, कोई भी दिक्कत परेशानी चल रही हो, इसमें कुंडली देखने की ज़रूरत नहीं होती। इसमें इसमें कोई भी व्यक्ति, जैसा कि मैंने बताया, इस तरह की यदि परेशानी को आप महसूस करते हैं तो आप यह तेरह मुखी रुद्राक्ष भगवान शंकर का स्वरूप अवश्य ही धारण करें। इसे धारण करने से यश, प्रतिष्ठा, ख्याति की प्राप्ति होगी और आप सुखीपूर्वक जीवन को व्यतीत करेंगे।
आचार्य जी, इतनी सारी बातें आज हमने आप, आपसे सुनी है रुद्राक्ष को लेकर, तो वाकई मुझे लगता है कि अब दर्शक भी चाहेंगे कि क्यों ना वो उसे धारण कर ले। उसके लिए बहुत बहुत शुक्रिया।
धन्यवाद।
तो फिलहाल आज के हमारे इस कार्यक्रम में इतना ही। अब मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।